सब्सक्राइब करें कामता साइबर टीवी को और लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें नमस्कार दोस्तों मैं राजेस कामता साइबर टीवी पर फिर से आपका एपर स्वागत करता हूँ आज किस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा 67B Information Technology Act पे Information Technology Act का ये जो section है ये सबसे महतपुर्ण section IT Act में माना जाता है 67B जो है वो एक ऐसा section है जो की non-bailable है IT Act में में दो ही section ऐसे हैं जो non-bailable है जिसमें एक 67B है जो आपको Child Pornography का है और एक है Cyber Terrorism का यही दो एक section ऐसा है जो non-bailable section है ये क्यों non-bailable है ये भी मैं आपको बतलाता हूँ Actually ये जो पूरा section है ये Child Pornography पे है Child Pornography को लेकर अभी भी हमारे देश में काफी confusion होता है इसको लेकर Pornography और Child Pornography में कई बार हम लोग differentiate नहीं कर पाते हैं कि दोनों के बीच में क्या अंतर है दोनों में कितना अंतर है Actually Child Pornography क्या है इसमें 18 साल से कम उम्र की किसी भी बच्ची हो या बच्चा हो उसके साथ किया गया किसी भी तरह का Sexual Activity Child Pornography में आता है और इसके लिए 67B का जो section है वो लागू होता है इसमें यदि आप किसी भी बच्चे का वीडियो बनाते हैं Sexually Explicit वीडियो बनाते हैं Photo बनाते हैं, painting बनाते हैं उसे share करते हैं, उसे transmit करते हैं उसका pamphlet बनाते हैं इस तरह से आप कुछ भी करते हैं बनाते हैं या फिर उसको share करते हैं, transmit करते हैं किसी दूसरे के साथ या आप खुद भी उसे देखते हैं भले ही आप अपने private room में हो अपने bedroom में हो फिर भी यदि उसे आप देखते हैं तो यह एक तरह का crime है क्योंकि इंडिया में child pornography देखना, बनाना share करना, transmit करना सारा provided है, मना है कानूनी, अवैद है तो इस तरह का act यदि कोई करता है तो वो इस 67 भी IT act के अंतरगत आता है और इसके अनुसार उसके कारवाई होती है इस तरह के मामलों में यदि पहली बार अपराद किया जाता है तो 5 साल तक की सजा है और उसके साथ जुर्माना का भी प्रावधान किया गया fine का भी प्रावधान है second time यदि repeat किया जाता है same crime किया जाता है तो उसके लिए 7 साल तक की सजा है और 10 लाख रुपे तक का उसमें जुर्माना किया गया है तो इस तरह से ये जो सेक्षन्स हैं काफी कड़ा सेक्षन है IT Act का in fact सबसे कड़ा सेक्षन इसे माना जाता है इसमें किसी भी तरह की यदि नोटीस में आता है किसी का कि इस तरह का Child Pornography, WhatsApp पे, Facebook पे या फिर किसी भी electronic form में या electronic medium से यदि share किया जा रहा है तो 67 भी Information Technology Act के अंतरगत आएगा इसमें हला कि कुछ आपको छूट भी दिया गया है जैसे यदि science, art, culture या फिर religious मामलों में यदि इसके या public interest में यदि इस तरह का कोई painting बनाया गया है, कोई book है, कोई book लिखा गया है या फिर कोई video बना हुआ है, तो उसमें इस सजा का प्रावधान नहीं है, ये section वहाँ पे लागू नहीं होगा लेकिन इसके अथिरिक्ट और अगर किसी भी दूसरे intention के साथ यदि कोई इसे share करता है, transmit करता है या फिर बनाता है, या कहीं इसका pamphlet share करता है, या इसे अपने वार्शेप ग्रूप में, facebook ग्रूप में, या किसी website पे share करता है तो अपराद होगा, वो non available अपराद होगा, उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपको, आपका concept किलियर होगा और यदि वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, share कीजिए, और यदि आपने अभी तक हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज इसे सब्सक्राइब भी कर लिजे, ताकि इस तरह का cyber awareness related, जब भी मैं कोई वीडियो बनाओ, उसक आप याप प्रप्त कर सकते हैं, धन्यवाद